स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे यूटूब चैनल तपस्याटीच में दोस्तों आज हम बात करेंगे पंजाब नेशनल बैंक के बारे में कि हाली में एक अपडेट आया है कि पंजाब नेशनल में अगर आपका एकाउंट है और आप एम पास्वुक का यूज करते हों जैसे मिनी एस्टेटमेंट ट्रांजेक्शन ओगड़ की जनकारी लेते थे कितना रुप्या डेविट हुआ कितना रुप्या क्रेडिट हुआ इसका जनकारी एम पास्वुक में मिलता था लेकिन अब एम पास्वुक को फाइनली पूर्ण रुप से बन कर दिया गया है या लेकिन बताया गया कि एक ताइट से पूर रुप से बंद कर दिया जाएगा तो अब आप सोच रहा होंगे कि इसकी जनकारी हम लोग को कहा मिलेगी और कैसे मिलेगी अपने एकाउंट से जूरी जनकारी तो आपको हम बता दे कि आपको अपके एकाउंट से जूरी जनकारी जो मिलेगी, PNB का One App है, उस पे जनकारी मिलेगी, PNB का Play Store पर One App Application आ गया है, उस पे जनकारी मिलेगी, जो Aim Passbook है उसको One App में मर्ज कर दिया गया है, यानि कि पंजाब निशनल के One App जो है उसमें मर्ज कर दिया गया, यानि कि Aim Passbook को अब यहां से अटाकर डारेक्ट उसमें मर कर दिया गया तो आप सोच रहा होंगे कि एम पास्बुक कैसे चलेगा तो आपको बता दे आपका जो नंबर आपके बैंक एकाउंट में जुड़ा होगा वही नंबर अगर आपके आधार कार्ट से लिंक होगा तब जाके आप पी एंबी का वन अप्लिकेशन यूज कर सकते हैं अन्याथा आप यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि दोनों में एक ही नंबर एड होना चाहिए तब जाके आप नंबर नंबर को एड किजिए और आसानी से एक बना लेते थे हम लोग चार डिजिट च्छे डिजिट का और यूज करने लगते थे लेकिन अब नहीं होगा अब आपको वन एप में इससे जूड़ी जनकारी मिलेगी डेविट क्रेटिक ट्रांजेक्शन से जो भी जनकारी आपको चाहिए कितना आपके एकाउंट में आया कितना आप किसी को वेज़े मिनी एस्टेटमेंट ओगड़े जो भी जनकारी चाहिए अब PNB का वन एप में मिलेगा तो फाइनली पूर्ण रूप से PNB का एम पास्बूक को बंद कर दिया गया है यानि कि एक नौंबर से इसको पूर्ण रूप से मर्ज कर दिया जाएगा PNB के वन एप्लिकेशन से दोस्तों बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे आप कैसा होगा बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो PNB का एम पास्बूक आसानी से यूज कर लेते होंगे लेकिन PNB का वन एप्लिकेशन जो है वो एकाउंट से जुड़ी जनकारी ले पाएंगे दोस्तों मैं उमीद करता हूँ मेरी दीगे जनकारी आप लोग को अच्छी लगी है अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा ताकि बैंकिन से जुड़ी संपूर्ण आपको हमेशा ही मिलती रहें धन्यवाद